हेलो बच्चों बच्चों ये आपकी आज की 9th क्लास की वर्कशीट है जिसका नंबर है हमारा 58 और ये आपकी बेटा साइंस की वर्कशीट है। इसमें हमारा चैप्टर ग्रेविटेशन चल रहा है जिसमें आज हम मास एंड वेट पढ़ेंगे। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि जिज्ञासा दीदी what is the difference between mass and the weight of an object, कि किसी भी ऑब्जेक्ट के मास और वेट में क्या डिफरेंस होता है। तो ये कहती है कि mass of an object is a measure of its inertia, के किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मास होता है वो इनर्शिया को मेजर करना होता है। जिसमें ज़्यादा मास होता है उसमें उस ज़्यादा इनर्शिया होता है, ठीक है। जैसे एक आप ट्रक ले लें और एक आप कार ले लें तो किसका मास ज़्यादा होगा, ट्रक का, ड्यू टू इट्स इनर्शिया। और मास क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट, कोई भी ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट है उसके अंदर कितना मैटर है उसको हम बोलते हैं उसका मास। जबकि जो हमारा वेट ऑफ, जो वेट होता है हमारा at at a place is a force with which the celestial body attracts the object. ये क्या होता है, एक प्लेस पे, एक स्थान पर क्या होता है, फोर्स होता है जिससे क्या है कोई हमारी जो, जो आपकी अर्थ है उस ऑब्जेक्ट को क्या कर रही है, वो अट्रैक्ट कर रही है। और जो आपका मास होता है वो प्लेस के साथ साथ वो क्या चेंज नहीं होता, ये हमें क्या है ध्यान में रखना है। अब क्या है weight of an object on a moon, कि आपका जो किसी भी ऑब्जेक्ट का, जो किसी कोई भी ऑब्जेक्ट है, कोई भी है, उसका क्या है मून पे क्या उसका वेट होगा। तो इसके लिए क्या है हमारा मैथमेटिकली हमने क्या है इसको निकाल रखा है क्या, let the mass of an object be M, हमें किसी ऑब्जेक्ट का जो मास होगा small M and weight of the object on moon, और जो मून पे जो उसका वेट होगा वो लेंगे हम डब्ल्यू एम, ठीक है। Let the mass of moon be M, इसको हम इससे डिनोट करेंगे, और जो उसकी रेडियस होगी हम एम किसके लिए लग रहा है आपका, ये लग रहा है मून के लिए, ठीक है, ताकि हम डिफरेंस कर, डिफरेंस, डिफरेंस कर सकें कि किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। अब हमें यूनिवर्सल ग्रेविटेशन लॉ से हमें ये फॉर्मूला पता है। हमने क्या है यहाँ पे फोर्स की जगह हमने वेट लग, वेट रख दिया, क्योंकि हमने ऊपर पढ़ा था कि वेट क्या है जो आपका वो फोर्स ही है, ठीक है। तो हमने क्या है वेट, हमने फोर्स की जगह यहाँ वेट रख दिया, और एम किससे लिखा है आपने मून के लिए। ऐसे ही हर जगह आपका जो स्मॉल एम यूज़ हुआ है इसके नीचे एम आर के नीचे और एम के नीचे वो in the context of moon, ठीक है। अब है let the weight of a same object on earth V, हम क्या लेंगे उसको डब्ल्यू ई, ई किसके लिए लगा है वो अर्थ के लिए, and mass of the earth हम क्या है, अब ये हमने किसका ले लिया, ये मून पे ले लिया हमने और ये हमने अर्थ पे ले लिया। हमने डिफरेंस कैसे किया है, हमने यहाँ पे एम लिख दिया, एम माने मून, और यहाँ पे आर लिख दिया है, हमने यहाँ पे ई लिख दिया है, ई का मतलब है वो अर्थ को डिनोट कर रहा है। हमने इक्वेशन ये रही दो, first equation and second equation, dividing equation one by equation second, तो हमें क्या है, हमने जब डिवाइड करा तो हमको क्या है ये वाली थर्ड इक्वेशन मिल गई। By putting the all values, जो हमारी सारी वैल्यूज हमें जो पता है हमने जो पुट करी थर्ड पे, तो हमें क्या है हमारा वैल्यू ये आ गया, ठीक है। तो इससे क्या है हमारा फॉर्मूला जो निकल के आया है वो क्या निकल के आया, weight of an object on moon क्या है one upon six weight of an object of the earth, के वो क्या है जितना भी आपका वेट धरती पर होगा, अर्थ पे होगा, वो उसका वन अपॉन सिक्स होगा, ठीक है। इसके बेस पे हमारे क्वेश्चन भी हैं।
अब हम ये क्या क्या है कि so if your weight on earth is 48, कि अगर आपका अर्थ पे 48 है आपका वेट, तो then you will be weight much lighter and your weight will be 8 newton on moon. तो आप क्या है मून पे क्या है बहुत ही आप हल्के लगेंगे। और क्यों? क्योंकि आपका जो मून पे होगा आपका वेट हो गया होगा 8 न्यूटन, क्योंकि वो, वो धरती के, अ, वेट से क्या है वो वन अपॉइंट सिक्स कम हो, होता है। ये हमने समझ लिया है। अब हम पढ़ते हैं यहाँ की साइड क्या है। The force of attraction of the earth on object is known as weight of object. जैसे हमने आपने यहाँ देखा होगा हमने क्या फोर्स की जगह हमने वेट रखा, ठीक है, उसको हम वेट मानते हैं। Weight is the force acting downward. Weight क्या होता है, फोर्स है, वेट भी क्या है फोर्स है, लेकिन क्या है वो डाउनवर्ड, जब डाउनवर्ड लगता है उसको हम बोलते हैं वेट। और इसमें दोनों मैग्नीट्यूड भी होता है, इसमें डायरेक्शन भी होती है। The weight of an object on any celestial body changes due to gravitational force of that celestial body acting upon it. क्या है वो ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण ही क्या है उसका चेंज होता है, जिसको हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोलेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आता है कि the mass of moon is less than the earth, कि जो मास होता है मून पर क्या है वो लेस क्यों होता है, क्यों? क्योंकि it will exert lesser gravitational force and hence your weight will be lesser at moon than on earth. क्योंकि वो क्या है लेस, उसमें वहाँ पे क्या है ग्रेविटेशनल फोर्स क्या है कम होता है, इसी के कारण क्या है मून पे जो आपका वेट होगा वो कम होगा। एंड यूनिट ऑफ मास क्या है kilogram, and unit of weight क्या है आपकी फोर्स। ये याद रखें क्योंकि क्वेश्चन आता है कि एक नंबर का लिखो आप। और mass of an object is 10 kilogram and its weight on earth will be, आप क्या निकालेंगे, ये आपका फॉर्मूला है डब्ल्यू एम जी, क्योंकि ये क्या है फोर्स का होता है, फोर्स भी क्या होती है एम जी। सिंपल आपका ये फॉर्मूला आ जाएगा। अब हम क्वेश्चन पे आते हैं कि where will be the mass of an object be lesser और ऑन मून ऑन अर्थ, क्या आप मा किसका मास अब कम होगा, मून पे कम होगा या अर्थ पे? हम क्या लिखेंगे मून पे। एक्सप्लेन क्या करना है, एक्सप्लेन हम यहाँ से कर देंगे, हमने अभी पढ़ा कि ये रहा mass of the moon is lesser than the earth, it will exert because, आप यहाँ बिकॉज भी लिख सकते हैं, because it will exert lesser gravitational force and hence your weight will be lesser at on moon than earth. तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन आ गया बच्चों, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि derive a mathematical expression to find the weight of an object on moon in comparison with the earth. जो हमने ये आपका ये पढ़ा है, ये आपका कंपैरिजन है, ये पूरा आपको, ये पूरा आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना है, ठीक है। तो ये आपने क्या कंपैरिजन कहा है ना कि कंपैरिजन करें, mathematical comparison on the moon, तो ये क्या है आपका यहाँ से आप यहाँ पूरा लिख लीजिएगा। अब है on what factor does the weight of an object depends upon, तो ये आपको सिर्फ ये फैक्टर का नाम लिखना है, आपको क्या लिखना है एक्सेलरेशन Acceleration due to gravity, जिसको आप क्या बोलते हैं, स्मॉल जी बोलते हैं। क्या स्मॉल जी के ही कारण क्या है, जो उसका वेट होता है क्या है, वो बदलता रहता है। क्या लिखेंगे आप, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। अब the weight of an person on moon is ten newton and what will be the his weight on earth. तो आप क्या है, ये वाला फॉर्मूला लगाएँगे आप, क्या द वेट, ये वाला फॉर्मूला लगाएँगे आप, the weight of a person on a moon, हम मून की जगह टेन एन लिख देंगे, ठीक है, टेन, और अर्थ पे हमें निकालना है तो हमें फॉर्मूला क्या है, हमें ये निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चला जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा, हमारा साठ न्यूटन हमारा आंसर आ जाएगा। किसमें, आपको इस वाले फॉर्मूले में ये जो वैल्यूज दे रखी है वो पुट करनी, तो आपको क्या है, साठ न्यूटन आपका सिक्सटी न्यूटन निकल के आ जाएगा, ठीक है बच्चों। तो बच्चों ये आपकी आज की साइंस की th class की वर्कशीट है, अच्छी लगी तो बताना, ठीक है बच्चों, और हमेशा खुश रहिएगा और कोविड नाइन्टीन से बच के रहिएगा। अब मिलते हैं बच्चों आगे की वर्कशीट के साथ। बाय बच्चों।